नमो तस भगवतो रहतो सम्मा समुदस नमो तस भगवतो रहतो सम्मा समुदस अथागत गौतम बुद्ध के चर्णों में सत्सत नमन उनसे पहले हुए 27 बुद्धों के और उनकी बुद्धफरि larva के चर्णों में सत्सत नमन, भविस्य में आने वाले मैत्र ऑिख बुद्धपरि को दिष्द को सत्-सत्नमन और हम लोगों को यह धर्म की दिशा देने वाले नगी किया है अज असाड की पूर्णिमा है यह इतना महान और पवित्र तम दिवस है कि आज के ही दिन इस धार्थ बोधी सत्व जब बोधी ब्रस के नीचे बोध गया में सम्मेक संबोधी संबुद्ध हुए थे और उसके साथ सबताबाद उन्होंने तपस्रिव और भल्लिक का भोजन के रूप में दिये गए जो लड़ू थे उन्हें ग्रहन करने के पस्चाथ फिर वो ये सोच रहे थे कि ये जो धर्म का जो आविस्कार में ने किया है जो बहुत ही दुशकर है और बड़ी कठिनाई से समझवाने वाला है इसको सबसे पहले किसको उपदिष्ट किया जाएगा जिससे की यहाँ अविद्या का नास होकर और इस जनम्मरण के चक्र से और बंधन से ये लोकमपसे प्राणी मुक्त हो सके उनका पहला ध्यान आलार कालां की ओर गया जिनके पास वो गए थे तो फिर उन्होंने देखा अपनी दिवल से और दिवे चक्सु से कि उनका तो ध्यान थो चुका है फिर उनका ध्यान आया उत्तक रामपुत की तरफ उनको देखा वो भी ज़बसे फिर उन्होंने सोचा जिन्होंने कहीं साल तक जो पंच वर गिये भिक्सु थे वो सरद्धावान है और इसमें खोज में लगे हैं अपने मुक्ती की उनकी तरफ ध्यान गया देखा कि वो सारनात के इसी पत्तन मरगदाए में साधना रत हैं उन्होंने सोचा पहले मैं उन्ही को उगदिष्ट करू इससे उनका भी कल्यान हो राजेचर का दोप का कल्यान हो तो आज ही के दिन जो अमारी पुर्णिमा है जो कल से शुरू ही और आज भी चल लए है उन्होंने उन पंच वर गिये भिक्सु को धम्चक पवत्तन सुथ उगदिष्ट किया था पंच वर गिये भिक्सु में कोडिल में भद्ये, बप, महनाम और अस्जी थे धम्चक पवत्तन सुथ धम्चक, धम्शिक्षा जो भगवान गुद्द की टीचिंग्स है उनका चक्र है क्योंकि ये परिलल नहीं है ये सर्कुलर है, चक्रीक है और जिस तरह हमारा जनम मरण का काल चक्र है इसी तरह हमारा ये धम्चक है इसका भी इसी तरह का सर्कुलर है तो धम्चक्र अध्तन सुथ सेटिंदा भील ओप्ता धम्चक है और इसके साथ ही जब वो पांचों धंचक पवत्कन सुति को सुनकर सबसे पहले कोडिन ने सुरोतापन हो गए उसके बाद फिर एक-एक कोन को बारी-बारी से सुनाया जब पांचो सुरोतापन हो गए फिर पांचो को जब सुरोतापन हो गए पांचो तो उसके बाद होने सब को एकत्र करके फिर अनत लखनसुत सुनाई अनत लखनसुत का जो उलेक है वो इसी के साथ है लेकिन प्रायर उसको लोग उतना नहीं बता पाते वो कारण कुछ हो सकते हैं धम चक पवतन सुथ और अनत लखन सुथ होने सुनने के बाद फिर वो अरहत्यों को प्राप्थ हुए उसके बाद अब लोक में बुद्ध के अलावा पांच तो छे अरहत्य थे इसी तरह फिर यस और उनके 54 साथी महीं उनको उपदिश्ट किया यस पहले परवर्जित हुए फिर उनके 54 साथी परवर्जित हुए फिर वो भी अरहत्यों फल को प्राप्थ हुए उस परकार उस समय बुद्ध समय 61 अरहत्यों न थे जो भगवान बुद्ध में तेखा अब 61 अरहत्यों हो गए हैं तब उन्होंने कहा था चरत भिखवेचारी का बहुजन हिताए बहुजन सुखाए लोग कारू का मुपाए अब इस लोग के जो अविद्या का जो अंधेरा है जो सब ही दुखों का मूल है रागद्वेश मौ का जो मूल है इसको मिटाने के लिए और यहां जागते हुए जद्दपी लोग जाग रहा है फिर भी उमानसिक और चेतना के रूप में सोया हुआ है उसको जगाने के लिए चारों तरफ जाओ एक दिसा में दोन जाएं तो उन्होंने अपना धम्चक पवतनसुत का आहवान किया और अपने आफ भी अरूवेला की तरफ गए जहां उन्हें अगने भार्द्वाज और उनके भाईयों को परवर्जित किया तो इस परकार आज के दिन का महत्तु इतना जादा है कि इसको समझना चाहिए और सब कुछ इन दो सुतों में है धम्चक पवतनसुत और अनतलखनसुत ये इतने कलिष्ठ हैं और इतने संक्षित हैं कि उसी समय उन्होंने सब बिलिवर कर दिया था परतिस्थापित कर दिय जिसको आज हम कृष्पितक कहते हैं जिसमें 82 हजार सुत्थ भगवान बुद के 2000 उनके सिस्यों के हैं कुल 84 हजार हैं वो तो जब उनसे प्रच्छाएं की गई जो प्रसंद समय में नहीं आए तो बढ़ते बढ़ते इतना व्यापक रूप हो गया वरना किसी अरहत के सुत ही सुनकर पूरे भगवान बुद की जो सिक्षाएं हैं उसका ज्यान हो जाता है इस परकार में परियास करना चाहिए मेरा सबी धम बंद्रों से भगवान बुद के उपासों को सुरावकों से करबध है अनरोध है कि आज के दिन हम लोग एक संकल लें कि भगवान बु जिस से महितकारी हैं उनको पुमसरन करने के लिए संकल्प लें जिस से की हम अपना भी कल्यान कर सकें और इसमें लोग में दूसरों का भी कल्यान कर सकें और दुखों से मुक्ती की हो हमारा मार्ग परसस्त हो सकें इनी सब्दों से मैं इसी अनुरोध के साथ मैं अपने वा झाल